हेलो फ्रेंड्स, I hope आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम Atoms and molecules की बात करने वाले हैं, जिसमें हम लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन देखेंगे, राइट, कि क्या-क्या लॉज हैं केमिकल कॉम्बिनेशन के, और साथ ही साथ इनसे जुड़ी हुई जितनी भी टर्म्स हैं उन सभी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज़ हम इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आपने हमारी chemistry series जो है वो नहीं देखी है तो नीचे आपको प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहाँ से सभी वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। <clears throat> बात करने वाले थे हम लोग law of conservation of mass की। तो सबसे पहला जो हमारा लॉ है वो यही है कि ये लॉ क्या कहता है कि जो मास है उसको ना ही हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, ना ही हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं किसी भी केमिकल रिएक्शन के अंदर, राइट। जैसे कि अगर एक एग्जाम्पल के तौर पे बात की जाए तो हमारे पास एक, अ, कोल का मॉलिक्यूल था और साथ ही साथ क्या था, ऑक्सीजन थी। दोनों ने मिल करके जब इनमें रिएक्शन हुई तो दोनों ने मिल करके क्या बनाया, कार्बन डाइऑक्साइड बना दी, राइट। तो हम जो कोल का मास है या ऑक्सीजन का मास है, ना ही हम उसको क्रिएट कर सकते हैं, ना ही हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। हाँ, लेकिन हम उनको रिएक्ट करवा करके कोई एक नई चीज़ का जो मास है या एक कोई नई चीज़ है वो हम बना सकते हैं, राइट। तो इतनी सी बात जो है वो law of conservation of mass में कही गई है। नेक्स्ट जो हमारा लॉ है वो है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। तो ये क्या कहता है कि जैसे कोई भी कंपाउंड है, जैसे कि अगर हम वाटर की बात करें तो उसके बीच में जो मास ऑफ हाइड्रोजन है और मास ऑफ ऑक्सीजन है वो एक कांस्टेंट, अ, रेशो में होंगे, राइट। दोनों के जो मासेज हैं, दोनों, अ, molecules के, उनके मासेज कैसे होंगे, एक कांस्टेंट प्रोपोर्शन में होंगे, एक, अ, फिक्स्ड वैल्यू जो है या एक फिक्स्ड रेशो में वो पड़े होंगे। जैसे कि अगर वाटर की बात की जाए तो हमारे पास एक जो है हाइड्रोजन, अ, का मॉलिक्यूल होगा और दूसरा जो है आठ जो हैं वो किसके होंगे, वो हमारे पास ऑक्सीजन के होंगे, राइट। तो इस रेशो में जो है वो आपको देखने को मिलेगा, अ, वाटर के अंदर, राइट। कोई भी कंपाउंड है उसमें एक फिक्स्ड रेशो, अ, अ, के मासेस के मॉलिक्यूल जो हैं वो वहाँ पे पड़े होंगे, राइट। अगर इसी पे अगर हम आगे बात करें तो नौ ग्राम अगर वाटर हमने लिया, राइट, नौ ग्राम वाटर को हमने डीकम्पोज किया तो इसका मतलब क्या है कि हमारे पास एक ग्राम ऑफ हाइड्रोजन आएगी, राइट, और एट ग्राम्स ऑफ हमारे पास ऑक्सीजन आएगी। क्योंकि अभी हमने पीछे क्या बात की, वो किस रेशो में होंगे, वन पॉइंट एट की रेशो में होंगे, राइट। तो उसी वजह, उसी, अ, के बेस के ऊपर अगर हमने नौ ग्राम वाटर को डीकम्पोज किया तो एट, A eight gram of oxygen हमें मिलेगी और वन ग्राम ऑफ हाइड्रोजन हमें मिलेगी। उसी तरह से अमोनिया, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ये सभी जो हैं एक फिक्स्ड रेशो में प्रेजेंट होते हैं, फोर्टीन रेशो थ्री की, ठीक है, बाय मास, मास की ये जो है वो रेशो है, right. Whatever the method और source from which it is obtained, तो किसी भी सोर्स से, से चाहे हम इन चीज़ों को ऑब्टेन कर रहे हों, चाहे वाटर है वो हमें किसी भी सोर्स से मिल रहा हो, राइट, जो रेशो है इसकी मासेस की वो फिक्स्ड रहेगी, वो सेम रहेगी, राइट, हर एक केस में। This led to the law of constant proportions, और यही चीज़ जो है वो हमें किस ओर ले जाती है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन की ओर, which is also known as law of definite proportions, right. तो इसे लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शंस भी कहा जाता है। This law was stated by Proust, तो ये प्राउस्ट ने ये जो लॉ है वो ये दिया था और उन्होंने क्या कहा था, in a chemical substance the elements are always present in definite proportions by masses, right. तो उन्होंने यही चीज़ कही थी कि किसी भी केमिकल, कोई भी केमिकल सब्सटेंस है उसमें जो एलिमेंट्स प्रेजेंट है वो एक definite proportion, uh, by the masses of the definite, definite proportion में वो प्रेजेंट होते हैं उनके मास के बेस के ऊपर, राइट। नेक्स्ट हमारे पास आते हैं डाल्टन। तो डाल्टन ने एटॉमिक थ्योरी दी थी, इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी क्या कहती है, right. Dalton's atomic theory provide an explanation of the law of conservation of mass and the law of definite proportions, right. तो ये दोनों जो, अ, केमिकल कॉम्बिनेशन के हमारे लॉज हैं उन दोनों को ये बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करती हैं। तो जो जॉन डाल्टन थे उनका अगर थोड़ा सा हिस्ट्री का बात करें तो वो एक बहुत ही पुअर वीवर्स फैमिली से बिलोंग करते थे। उनका जन्म नाइन, अ, सेवनटीन सिक्सटी सिक्स में हुआ था इंग्लैंड में, और उन्होंने एज अ टीचर जो है वो अपना करियर बिगिन किया था जब वो बारह साल के थे तब, और उसके सात साल बाद वो क्या, वो एक स्कूल प्रिंसिपल बन गए, राइट। और सेवनटीन नाइन्टी थ्री में डाल्टन ने मैनचेस्टर छोड़ दिया क्योंकि उन्हें कहाँ अपॉइंट कर लिया गया था, तो उन्हें अपॉइंट कर लिया गया था कॉलेज में, राइट, एज अ टीचर। उन्हें मैथमेटिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ाने के लिए बुलाया गया था। वहीं पे उन्होंने अपनी जो रेस्ट ऑफ द लाइफ है वो स्पेंड की, टीच करते हुए और रिसर्च करते हुए, राइट। और एटीन ओ एट में उन्होंने अपनी जो एटॉमिक थ्योरी थी वो प्रेजेंट की, और यही जो था ये टर्निंग पॉइंट था उन लोगों के लिए जो मैटर्स के ऊपर स्टडी करते थे। अब डाल्टन्स की जो एटॉमिक थ्योरी थी वो क्या कहती थी कि चाहे कोई एलिमेंट है या सभी मैटर हैं या फिर कोई कंपाउंड है या मिक्सचर है, वो किस चीज़ से मिल करके बना होता है? तो वो स्मॉल पार्टिकल से मिल करके बना होता है और उन स्मॉल पार्टिकल्स को हम क्या कहते हैं? Atoms कहते हैं, राइट। अब इस थ्योरी में बहुत सारे पॉस्टुलेट्स भी थे, राइट, कि बहुत सारी कमियाँ भी थी, उनके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो पॉस्टुलेट है वो क्या है? All matter is made of of very tiny particles called atom. की सभी की सभी जो मैटर हैं, सभी की सभी जो चीज़ें हैं, वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी होती हैं, जिनको हम क्या कहते हैं? Atoms कहते हैं। दूसरा है atoms are invisible particles which can not be created और destroyed in a chemical reaction. तो ये ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जिनको ना ही हम क्रिएट कर सकते हैं, ना ही हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं किसी भी केमिकल रिएक्शन में, राइट। तीसरी क्या थी? Atoms of a given element are identical in mass and chemical properties. जो भी एटम गिवन है, राइट, किसी एलिमेंट का जो भी Atoms आपके पास हैं वो सभी के सभी मास में भी आइडेंटिकल होंगे और उनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ होंगी वो भी सेम होंगी, राइट। नेक्स्ट उन्होंने बात की कि atoms of different elements have different masses and chemical properties, कि अगर हम डिफरेंट एलिमेंट्स के Atoms को लेते हैं तो उनका जो मास है वो भी डिफरेंट होगा और उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ होंगी वो भी डिफरेंट होंगी। नेक्स्ट उन्होंने बात की थी कि atoms combine in the ratio of small whole numbers to form compounds, कि जो Atoms हैं वो छोटे जो होल नंबर्स होते हैं उनकी रेशो में वो जा कर के कंबाइन होते हैं और कंबाइन होने के बाद वो क्या बनाते हैं, वो कंपाउंड्स बनाते हैं, ऐसा उनका मानना था। नेक्स्ट बात की थी उन्होंने, the relative number and kind of atoms are constant in a given compound, कि किस तरह का वो एटम है और कितने नंबर ऑफ Atoms वहाँ पे प्रेजेंट है, ये किसी भी एक गिवन कंपाउंड में ये चीज़ कांस्टेंट होती है, राइट। मतलब कि ये वेरी नहीं कर सकती, राइट, वो कांस्टेंट होती है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं what is an atom, how big are atom, कि एटम क्या है और वो कितने बड़े हो सकते हैं। तो atoms are very small, right, तो Atoms बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं। They are smaller than anything that we can imagine और कंपेयर विथ। वो इतने छोटे हो सकते हैं कि हम उतना छोटा जो है वो किसी चीज़ का साइज़ इमेजिन भी नहीं कर सकते, ना ही हम उसको किसी चीज़ के साथ कंपेयर कर सकते हैं, right. More than millions of atoms were stacked would be would make a layer barely as thick as sheet of paper. अगर हम बहुत सारे Atoms को, मिलियंस ऑफ Atoms को एक साथ स्टैक कर दे, जोड़ दे, राइट, तो वो एक लेयर बना लेंगे उतनी ही मोटी जितनी की मोटी आपने एक पेपर की परत जो है, या पेपर आपने देखा होगा कितना ही मोटा होता है, तो उतनी मोटी एक वो लेयर बना सकते हैं अगर हम मिलियन ऑफ Atoms को जोड़ दें तो, राइट। अब जो पहले के समय में Atoms को जो सिंबल्स दिए जाते थे या फिर आज के समय में जो हम मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं, उनमें आपने देखा होगा कि Atoms को एक पर्टिकुलर सिंबल दिया जाता है या एक पर्टिकुलर जो है वो लेटर्स दिए जाते हैं जिसके थ्रू हम जो है वो आ, किसी पर्टिकुलर एलिमेंट के बारे में जान सकते हैं, राइट। जैसे अगर हमने ऑक्सीजन लिखना है तो हम उसको ओ से डिनोट करते हैं, राइट। उसी तरह से पहले के समय में क्या किया जाता था कि अगर आपको किसी एटम को डिनोट करना है तो आप उनके जो फर्स्ट वर्ड्स होते थे उनको ही उनका सिंबल जो है वो रख लेते थे। जैसे कि अगर क्लोरीन था तो क्लोरीन का सी एल करके जो है वो हम उसको डिनोट कर दिए थे। लेकिन अब क्या है, अब आई यू पी एस सी जो है, आई यू पी एस सी क्या है तो international union of pure and applied chemistry, ये जितने भी एलिमेंट्स डिस्कवर होते हैं उनके नाम्स को ये अप्रूव करती है, राइट। तो अब जो भी सिंबल्स और जो भी बन करके आता है वो कौन अप्रूव करता है, तो I U P S C approve करती है, right. Many of the symbols are the first one और two letter of the elements name in English, right. तो इंग्लिश में जो भी एलिमेंट का नेम है वही मोस्टली फर्स्ट या जो सेकंड दो लेटर्स हैं फर्स्ट के, वही जो है वो उसका सिंबल बनते हैं। The first letter of a symbol is always written as capital letter. तो जो फर्स्ट लेटर है सिंबल का, जैसे कि अगर क्लोरीन की हम बात करें तो, तो सी सी को हमेशा हम अपर केस मतलब कि बड़े वाले कैपिटल लेटर्स में लेते हैं, लेकिन सेकंड लेटर को हम छोटे वाले लेटर में हम लेते हैं, यानी कि लोअर केस में हम लेते हैं। अगर हम कोबाल्ट की बात करें तो आप देखेंगे कि सी बड़ा होता है और ओ छोटा होता है, राइट। तो उसी तरह से सभी जो एलिमेंट्स हैं उनका नाम जो है उसी तरह से रखा जाता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आप कुछ सिंबल्स ही देख लेते हैं। तो एलिमेंट जो है वो यहाँ पे लिखे हुए हैं और उनके सामने उनके सिंबल्स दिए गए हैं। तो एल्यूमिनियम है, एल से डिनोट करते हैं, आर्गन है, बेरियम है, बोरोन है, ठीक है, ब्रोमीन है, कैल्शियम, कार्बन, क्लोरीन, कोबाल्ट जिसकी अभी हम पीछे बात कर रहे थे, right, copper, fluorine, gold, hydrogen, iodine, iron. अब देखिए आयरन का थोड़ा सा डिफरेंट है, iron I R O N iron है, लेकिन इसका सिंबल क्या है, एफ ई, राइट। उसके बाद लेड है तो इसका भी थोड़ा चेंज है, पी बी, राइट। मैग्नीशियम है एम जी, राइट। उसके बाद नियॉन है N E, nitrogen N, oxygen O, potassium K, silicon S I, silver A G, sodium N A, उसके बाद सल्फर है तो एस, यूरेनियम है तो यू, और जिंक है तो जेड एन, राइट। तो जो भी इस टेबल में जो दिए गए हैं एलिमेंट्स, इनके तो आपको सिंबल्स बिल्कुल याद होने ही चाहिए, क्योंकि ncert में ये पूरा जो टेबल है ये दिया हुआ है और अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल ncert में लिखी हुई हर एक लाइन जो है वो आपको पता होनी चाहिए कि ये लाइन जो है वो वहाँ पे लिखी हुई है, क्योंकि ncert की हर एक लाइन जो है वो क्वेश्चन है और ncert की हर एक लाइन जो है वही उसका आंसर है, राइट। तो ncert में लिखी हुई हर एक लाइन जो है वो आपको पता होनी चाहिए, तभी आप ये मान सकते हैं कि मैं एग्जाम के लिए बिल्कुल प्रिपेयर हूँ, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग एटॉमिक मास की बात करेंगे। The most remarkable concept that Dalton's atomic theory proposed was that of the atomic mass. तो जो मोस्ट रिमार्केबल कॉन्सेप्ट दिया था और डाल्टन्स की एटॉमिक थ्योरी ने, तो वो यही था कि एटॉमिक मास क्या है, राइट, कि एटॉमिक मास होता है हर एक चीज़ का। उनके अकॉर्डिंग, मतलब डाल्टन के according, each element had a characteristic atomic mass, कि हर एक एलिमेंट के पास जो है वो खुद का एक करैक्टरिस्टिक एटॉमिक मास होता है। और the theory could explain the law of constant proportion so well that scientists were prompted to measure the atomic mass of an atom. अब उनकी जो थ्योरी थी, उन, अ, उनकी थ्योरी जो लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन थी, वो इतने अच्छे से एक्सप्लेन करी थी कि जो साइंटिस्ट के लिए वो एक प्रॉम्प्ट की तरह काम किया कि वो एटॉमिक मासेस को मेयर कर पाएँ किसी भी एटम के, right. Since determining the mass of an individual atom was a relatively difficult task, right, कि किसी भी एटम का, राइट, आप एटम सोच सकते हैं कि बहुत ही छोटी टर्म है, राइट, तो उसका सिंगली मास निकालना ये बहुत ही खुद में ही बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टास्क है, क्योंकि एक ऐसी चीज़ जिसको आप देख नहीं सकते, वो इतना छोटा है कि आप उसको किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, इतना छोटा है कि आप उसके बारे में इमेजिन नहीं कर सकते, उसका अगर आप मास निकालना चाहते हैं तो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट टास्क है, right. Relatively atomic masses were defined using the laws of chemical combination and the compounds formed. बाद में जाकर के जो एटॉमिक्स एटॉमिक मासेस थे उनको कैसे डिटरमाइन किया गया, तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन को यूज़ करके और जो कंपाउंड फॉर्म हुआ है, राइट, क्या कंपाउंड बना है, उनको डिटरमाइन करके, इन दोनों चीज़ों को डिटरमाइन करके हम जो है वो एटॉमिक मास जो है वो किसी भी एटम का निकाल सकते हैं। ये चीज़ बाद में रखी गई, राइट। नेक्स्ट चलते हैं, how do atoms exist, कि atoms एग्जिस्ट कैसे करते हैं, राइट। लेकिन उससे पहले हम ये टेबल जो है वो पढ़ लेते हैं कि हर एक, अभी हमने बोला ना कि हर एक एलिमेंट का खुद में एक एटॉमिक मास होता है, तो ये जो आपको टेबल दिया है इनके तो लगभग आपको मासेस जो है वो बिल्कुल ऑन the tips होने चाहिए, राइट। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ncert अगर आप पढ़ रहे हैं किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हर एक चीज़ पता होनी चाहिए यहाँ से, राइट। तो हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना होता है? वन, कार्बन का ट्वेल्व, नाइट्रोजन का फोर्टीन, ऑक्सीजन का सिक्सटीन, सोडियम का ट्वेंटी थ्री, मैग्नीशियम का ट्वेंटी फोर, उसके बाद सल्फर का थर्टी टू, उसके बाद क्लोरीन का thirty five point five and calcium का फोर्टी, राइट। अगर आपको इनके एटॉमिक नंबर याद हैं तो आपके लिए और भी इजी हो जाएगा एटॉमिक मासेस को याद करना, राइट। तो आपको एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मासेस दोनों जो है वो अच्छे से याद होने चाहिए, राइट। अब हम बात करते हैं कि how do atoms exist, कि atoms किस तरह से एग्जिस्ट करते हैं। तो atoms of most elements are not able to exist independently, right. कि atoms जो हैं बहुत सारे एलिमेंट्स की वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करते, इतनी एबिलिटी उनके पास नहीं है, right. Atoms form molecule and ions, right. या तो वो मॉलिक्यूल की फॉर्म में होते हैं या तो वो आयंस की फॉर्म में होते हैं। These molecules और ions aggregate in large number of number to form the matter that can we see, feel और टच। यही जो molecules और आयंस हैं ये बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जुड़ करके एक मैटर बनाते हैं और उस मैटर को हम देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, राइट। तो इस फॉर्म में जो atoms हैं वो एग्जिस्ट करते हैं। अब बात करते हैं कि molecules क्या होते हैं, right. What is a molecule? तो a molecule is in general a group of two और मोर atoms, राइट। या तो दो एटम या फिर दो से ज़्यादा एटम मिल करके एक मॉलिक्यूल जो है वो बनाते हैं, that are chemically bonded together. और वो आपस में जुड़े कैसे होते हैं? तो वो केमिकली एक दूसरे के साथ बॉन्डेड होते हैं, राइट। मतलब कि उन्होंने बॉन्ड्स एक दूसरे के साथ क्रिएट किए होते हैं और ये बहुत ही टाइटली पैक्ड होते हैं। उनके बीच में कुछ अट्रैक्टिव फोर्सेस भी होती हैं जो एक दूसरे की तरफ जो वो अट्रैक्ट करती हैं, जिससे वो जुड़े होते हैं, जिससे कि वो बॉन्ड जो है वो बना होता है। A molecule can be defined as the smallest particle of an element और अ कंपाउंड, राइट। कि एक मॉलिक्यूल जो है उसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि ये सबसे छोटा पार्टिकल है एलिमेंट का या फिर किसी कंपाउंड का, जिसके पास क्या कैपेबिलिटी है कि वो इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट कर सकता है, राइट। अभी हमने पीछे बात क्या की थी कि एटम सबसे छोटा पार्टिकल है, लेकिन एटम जो है वो इंडिपेंडेंटली, इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकता। वो या तो मॉलिक्यूल की फॉर्म में होगा या तो आयन की फॉर्म में होगा। तो इस वजह से हम ये मान सकते हैं कि जो मॉलिक्यूल है वो सबसे ज़्यादा छोटा पार्टिकल है किसी भी एलिमेंट का या फिर कंपाउंड का, जो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है, राइट। और वो सभी प्रॉपर्टीज़ जो हैं उस, अ, सब्सटेंस की वो शो कर सकता है।
Right. Atoms of the same element और of different elements can join together to form molecules. बहुत सारे, अ, जो atoms हैं या तो सेम एलिमेंट के मिल करके वो बन रहे हैं, राइट, या फिर अलग-अलग एलिमेंट्स के मिल करके वो बन रहे हैं। और क्या बनाते हैं हम बहुत सारे atoms मिल करके, तो वो एक मॉलिक्यूल को फॉर्म करते हैं, राइट। नेक्स्ट चलते हैं molecules ऑफ atoms. अब अलग-अलग atoms के या एलिमेंट्स के, सॉरी atoms के नहीं, एलिमेंट्स के जो molecules हैं वो कैसे होते हैं, right. The molecules of an element are constituted by the same type of atoms. कि हम ये बात कर रहे हैं कि जो एलिमेंट के molecules हैं, राइट, वो सेम टाइप ऑफ एटम से मिलकर के बने होते हैं। Molecules of many atoms such as argon, helium etcetera are made up of only one atom of the element, right. तो ये, ये कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो सिर्फ एक ही एटम से मिल करके इनका जो मॉलिक्यूल है वो बना होता है, राइट, सिर्फ only one atom. But this is not the case with most of the non metals. लेकिन ये बहुत सारे नॉन मेटल्स के साथ ऐसा नहीं है, या ज़्यादातर नॉन मेटल्स के साथ ऐसा नहीं है। For example, a molecule of oxygen consist of two atoms of oxygen, right. तो जैसे कि ऑक्सीजन के पास कैसे हैं, दो atoms हैं ऑक्सीजन के, राइट, एक मॉलिक्यूल के पास दो atoms हैं ऑक्सीजन के, and hence it is known as diatomic. तो जिन म-, अ, जैसे ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल की अभी हमने बात की कि उसके पास दो atoms हैं ऑक्सीजन के, तो वो कैसा होगा, वो डायटोमिक मॉलिक्यूल होगा, राइट, जिसको हम O2 कहते हैं। If three atoms of oxygen unite into a molecule, अगर तीन atoms जो हैं वो ऑक्सीजन के यूनाइट होते हैं, जुड़ते हैं एक साथ किसी मॉलिक्यूल के अंदर, instead of the usual two we get ozone. तो हम ऑक्सीजन की जगह पे क्या मिलता है हमें, O2 की जगह पे क्या मिलता है हमें, O3 मिलता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, ओजोन कहते हैं, राइट। उसके बाद the number of atoms constituting a molecule is known as its atomicity, कि जितने नंबर ऑफ atoms एक मॉलिक्यूल के अंदर पाए जाते हैं वो उसकी क्या है, वो उसकी एटॉमिसिटी है, right. Metals and some other elements such as carbon do not have simple structure but consist of a very large and indefinite number of atoms bonded together. कुछ metals हो गए, जैसे कि, अ, कुछ एलिमेंट्स या फिर कुछ मेटल्स ऐसे होते हैं जैसे कि कार्बन है, उनके पास कोई सिंपल स्ट्रक्चर नहीं होता है, राइट। जैसे हमें पता है कि कार्बन की टेट्रावैलेंसी कितनी होती है, चार, मतलब कि वो चार मॉलिक्यूल से जुड़ करके बना होता है। अब उसके पास बहुत सारे atoms होते हैं और इनआइडेंटिफाइड नंबर में ये एक दूसरे के साथ जुड़ सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे हम उसको ना ही तो मोनोटॉमिक, डायटोमिक इस तरह से उसको नहीं कह सकते हम लोग, राइट, क्योंकि हमें पर्टिकुलर केस में देखना पड़ेगा कि इस केस में कार्बन के पास कितने atoms हैं, राइट।
तो हम ये टेबल देख लेते हैं तब तक। टेबल में आप देखेंगे कि यहाँ पे जो एलिमेंट के नेम है और साथ में उनकी एटॉमिसिटी दी हुई है। तो आर्गन कैसा है? मोनोएटॉमिक है, राइट, मतलब कि एक, जिसके पास एक एटम, जो एक एटम से मिल करके बना है। हीलियम कैसा है? मोनोटॉमिक, अभी हमने पीछे पढ़ा है ये, राइट, तो एक एटम से मिलकर के बना। ऑक्सीजन कैसा होगा? डायटॉमिक है, दो एटम्स हैं। हाइड्रोजन कैसा है? डायटॉमिक है, मतलब दो atoms हैं। उसके बाद नाइट्रोजन डायटॉमिक है, क्लोरीन डायटॉमिक है। उसके बाद फॉस्फोरस आप देखेंगे तो टेट्राटॉमिक है, राइट, मतलब टेट्रा मतलब चार, राइट। उसके बाद पॉलीएटॉमिक है, राइट, तो पॉलीएटॉमिक भी आप याद रखेंगे। सल्फर है जो वो पॉलीएटॉमिक है। नेक्स्ट देख लेते हैं molecules ऑफ कंपाउंड्स, कि कंपाउंड्स के molecules देखते हैं अब हम लोग। तो atoms of different elements join together in different proportions to form molecules of compounds. तो हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि कंपाउंड्स क्या होते हैं, दो अलग-अलग जो प्योर एलिमेंट्स हैं उनके molecules या वो आपस में मिलकर के क्या बनाते हैं, वो कंपाउंड्स बनाते हैं, राइट। तो जो atoms हैं डिफरेंट एलिमेंट्स के, जब वो आकर के जुड़ रहे हैं किसी डेफिनेट प्रोपोर्शन में, किसी एक कांस्टेंट प्रोपोर्शन में, राइट। जैसे अभी हमने पीछे मॉलिक्यूल की, वाटर के मॉलिक्यूल की बात की थी, तो हमने देखा था कि वो किस रेशो में जुड़ रहे हैं, वन रे, वन रेशो एट में। तो ये क्या है, डेफिनेट प्रोपोर्शन है कि आपको चाहे आप पानी का सैंपल कहीं से भी ले लीजिए, आपको यही सेम रेशो जो है वो देखने को मिलेगी, राइट। तो इसी तरह से डेफिनेट प्रोपोर्शन में जब हमें डिफरेंट एलिमेंट्स के atoms जो हैं वो जुड़, जुड़े हुए हमें देखने को मिलते हैं किसी मॉलिक्यूल, और वो क्या बनाते हैं कि कोई मॉलिक्यूल बना रहे हैं, वो किसी कंपाउंड का ही बनाएंगे फिर तो, राइट। तो उन्हीं को क्या कह रहे हैं वो, molecules ऑफ कंपाउंड्स हैं वो, राइट। अब ये आप यहाँ पे जो टेबल देख रहे हैं इसमें आप देख सकते हैं, जैसे वाटर की हमने अभी बात की, राइट, तो इसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स कंबाइन हुए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, शुरुआत से ही हम ये बात कर रहे हैं। और इनकी रेशो क्या है, फिक्स्ड है, हमें पता है क्या होती है, वन रेशो एट, राइट। तो ये रेशोज आप याद रखिए क्योंकि यहाँ से हो सकता है कि क्वेश्चन निकल करके आ जाए। मैंने आपको ऑलरेडी बोला है कि ncert की हर एक लाइन जो है वो क्वेश्चन है और हर एक लाइन जो है वो उसका आंसर है, राइट। उसी तरह से अमोनिया है, अमोनिया क्या है, एन एच थ्री, तो यहाँ पे कौन से दो एलिमेंट्स कंबाइन हुए, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। रेशो क्या है, तो fourteen ratio three, right. Carbon dioxide है सी ओ टू, इसमें कौन से एलिमेंट्स कंबाइन हुए, ऑक्सीजन और कार्बन, राइट, कार्बन और ऑक्सीजन कंबाइन हुए। और रेशो क्या रहेगी, तो रेशो रहेगी थ्री रेशो एट, राइट, मतलब तीन रेशो तीन जो है वो, अ, कार्बन के और ऑक्सीजन के कितने होंगे, आठ, राइट। तो ये आप जो टेबल है ये आप ध्यान रखिए।
तो फ्रेंड्स आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कहीं पे डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.